करोड़ों रुपए की संपत्ति को लेकर चल रहे विवाद में वृद्ध की सुपारी देकर कार से कुचलकर हत्या कराई जाने का मामला सामने आया है।
मृतक बुजुर्ग के भाई की सतर्कता से क्राइम ब्रांच ने इस गुत्थी को सुलझाकर सुपारी किलिंग से जुड़े दो आरोपियों को गिरफ्तार किया है। इनमें सचिन धार्मिक और नीरज नीनावे उर्फ नाइन्टी शामिल है। इस सुपारी किलिंग में मृतक के बेहद करीबी लोगों के लिप्त होने का पता चला है। प्रकरण संवेदनशील होने से पुलिस गोपनीयता बरत रही है। मृतक शुभम नगर मानेवाड़ा निवासी बयासी वर्षीय पुरुषोत्तम पुट्टेवार है। सुपारी किलिंग की यह घटना 22 मई को मानेवाड़ा चौक के पास हुई थी। सूत्रों के अनुसार पुट्टेवार की करीब 300 करोड़ की पैतृक संपत्ति है। इसे लेकर विवाद चल रहा था। पुट्टेवार के परिवार में पत्नी शकुंतला, बेटा डॉक्टर मनीष, सरकारी अधिकारी पुत्रवधु और बेटी योगिता है। बताया जाता है कि कुछ समय से पुट्टेवार और उनकी पत्नी शकुंतला बेटी योगिता के पास रहते थे। पुट्टेवार की पत्नी का ऑपरेशन हुआ है। बेटे डॉक्टर मनीष ने मां को देखभाल के अपने पास रखा था। सुपारी किलिंग की घटना 22 मई को हुई। पुट्टेवार बेटी के घर जा रहे थे। इस दौरान मार्ग में कार से कुचलकर उन्हें मौत के घाट उतार दिया गया। अजनी पुलिस ने दुर्घटना का मामला दर्ज कर प्रकरण को ठंडे बस्ते में डाल दिया था। इसी बीच पुट्टेवार के चचेरे भाई ने आला अधिकारियों से मिलकर पुट्टेवार की हत्या किए जाने की आशंका जताई। पुलिस आयुक्त डॉक्टर रविंद्र सिंघल ने क्राइम ब्रांच को जांच के निर्देश दिए। इसके आधार पर यूनिट चार को जांच सौंप दी गई। पुलिस ने घटनास्थल के सीसीटीवी फुटेज का अध्ययन किया। पुट्टेवार के उनके करीबी लोगों से रिश्ते की जांच की गई। इसमें बेटे डॉक्टर मनीष के कार चालक सार्थक बागड़े की भूमिका संदिग्ध पाई गई। इस दिशा में जांच करने पर सार्थक द्वारा उनके मित्र सचिन धार्मिक और नीरज नीनावे उर्फ नाइन्टी का नाम सामने आया। पुलिस ने सोमवार की रात सचिन और नीरज को हिरासत में लिया। आरंभ में वह ना नकुर कर रहे थे। सख्ती बरतने के बाद उन्होंने सार्थक बागड़े के कहने पर पुट्टेवार की हत्या किए जाने की बात कबूल की। कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ अभिषेक पानसी की रिपोर्ट।